Sardarshahar में उपचुनाव को लेकर आज नामांकन पत्रों की जांच होगी। इसके साथ ही 21 तारीख को नाम वापसी का समय रहेगा। हालांकि दोनों ही प्रमुख पार्टियों की अगर बात करें, लगातार प्रचार प्रसार करने में लगी हुई है। वहीं RLP भी अपना दमखम दिखाने में लगी हुई है। कांग्रेस की अगर बात करें, कांग्रेस की ओर से स्टार प्रचारकों की सूची जारी कर दी गई है, जिसमें sachinpilot को भी रखा गया है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को भी रखा गया है, इसके साथ साथ अजय माकन को भी रखा गया है। हालांकि अजय माकन की ओर से जो है अपना इस्तीफा राष्ट्रीय अध्यक्ष को पेश कर दिया गया है, लेकिन वहीं ऐसे मनमुटाव को खत्म करने के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष की ओर से स्टार प्रचार की सूची में अजय माकन को भी रखा गया है। हालांकि अनुशासनहीनता का आरोप झेल रहे कांग्रेस के तीन नेता महेश जोशी, शांति धारीवाल और धर्मेंद्र राठौड़ को इससे दूर रखा है। इसके साथ साथ ही sardarshahar के आसपास वाले क्षेत्रों के विधायकों को भी स्टार प्रचार की सूची में शामिल किया गया है। लेकिन वहीं दूसरी ओर अगर बात करें, जिस तरह अजय माकन ने अपना इस्तीफा दिया, उसके बाद कांग्रेस में ही बयानबाजी शुरू हो गई। दिव्या मदेरणा ने जो है ट्वीट करते हुए कहा कि आला कमान को अजय माकन का इस्तीफा स्वीकार नहीं करना चाहिए। इसके साथ साथ ही मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने भी कहा, मुझे बहुत दुख है कि अजय माकन ने जो है अपना इस्तीफा सौंपा। आपको बता दें, तीन जो नेता थे कांग्रेस, इनको नोटिस दिया गया था, उसके बाद इन पर कार्रवाई नहीं हुई, क्योंकि लगातार कहा, कहा जा रहा था राष्ट्रीय अध्यक्ष के, के, के मतदान के बाद जो है इन पर कार्रवाई की जाएगी, लेकिन कार्रवाई नहीं होने के कारण अजय माकन ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। हालांकि अब चुनौती बहुत बड़ी है, क्योंकि उपचुनाव में जिस तरह मैदान की अगर बात करें, मास्टर भंवरलाल शर्मा के बेटे अनिल शर्मा को उतारा गया है कांग्रेस की तरफ से, वहीं अशोक पींचा जो कि बीजेपी के उम्मीदवार है, लगातार दमखम दिखाने में लगे हैं। बीजेपी का कहना है कि sardarshahar की जनता बदलाव चाहती है और इस बदलाव की शुरुआत sardarshahar से होगी। बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सतीश पुनिया ने कहा है कि अब उपचुनाव में जो है बदलाव होगा, उसके बाद हम प्रचंड बहुमत से 2023 के भी चुनाव जीतेंगे। लेकिन इससे पहले जो प्रभारी थे बीजेपी के अरुण सिंह, उन्होंने कहा था कि sardarshahar हमारी प्राथमिकता नहीं है, हमारी प्राथमिकता 2023 के चुनाव है, लेकिन इस sardarshahar के उपचुनाव में अपना दमखम दिखाएंगे। लेकिन कांग्रेस की अगर बात करें, कांग्रेस में लगातार बयानबाजी चल रही है, कांग्रेस जीत की बात कर रही है, सत्ता रिपीट की बात कर रही है, लेकिन ये जो बयानबाजी चल रही है ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए घातक सिद्ध हो सकती है। मनमुटाव की स्थिति लगातार देखने को मिल रही है, एक के बाद एक, चाहे वो पायलट गुट के विधायक हो, चाहे अशोक गहलोत गुट के विधायक हो, लगातार बयानबाजी देने में लगे हैं, अपनी सरकार को घेरने में लगे हैं। और इसके साथ साथ ही अगर बात करें, क्योंकि कांग्रेस की मुश्किलें जो है और भी बढ़ जाती है जब राज्य कर्मचारी भी विरोध में उतरा हुआ है, बेरोजगार भी उतरे हुए हैं, मंत्रालय कर्मचारी भी उतरे हुए हैं, इनको मनाने की कोशिश लगातार सरकार की ओर से की जा रही है। हालांकि बजट को लेकर भी मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि हम जो बजट लाएंगे युवाओं के हित में लाएंगे। तो ऐसे में मुख्यमंत्री लगातार प्रयास करने में लगे हैं कि रूठों को मनाया जाए, पार्टी को एकजुट किया जाए और आला कमान अब क्या निर्णय लेगा, क्योंकि मनमुटाव और बयानबाजी का दौर तो थमने का नाम नहीं ले रहा है। सबको आला कमान के फैसले का इंतजार है। अब देखने वाली बात यह होगी कि आला कमान क्या फैसला लेता है। Basant Pandey, TV9 Jaipur.